सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रियलमी की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स। एक है रियलमी का 6i जो पहले लॉन्च हुआ था, इसकी कीमत है तेरह हज़ार। वहीं दूसरी तरफ है Realme 7 जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है पंद्रह हज़ार का। तो दोनों में दो हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं। चलिए देखते हैं तेरह हज़ार में Realme 6i के साथ क्या क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले दिया गया है एक मिनी बॉक्स जिसमें आपको लगा हुआ मिल जाता है पीछे की तरफ एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक दिया गया है कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जो मेरे पास है White Colour में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये White Colour में डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो डेटा केबल आपको बहुत अच्छी क्वालिटी की मिल जाती है 6i के साथ। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये White Colour में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी हैवी चार्जर है ये। अब इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक 20 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। तो चार्जर भी आपको बहुत अच्छा मिल जाता है 6i के साथ। अब ये सारा सामान आपको दिया गया है 6i के साथ तेरह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको बहुत अच्छे ही दिए गए हैं। डेटा केबल भी बहुत अच्छी क्वालिटी की है, टाइप सी केबल भी है, कवर भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है और चार्जर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। चलिए देखते हैं अगर आप दो हज़ार और ज़्यादा खर्च करते हैं Realme 7 पे तो पंद्रह हज़ार में उसके साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं Realme 7 को, इसमें भी आपको सबसे पहले एक मिनी बॉक्स ही मिलता है जिसमें पीछे उसी तरीके से लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, वैसे ही कवर दिया गया है काफ़ी अच्छी क्वालिटी का। इसके बाद मिलता है मोबाइल, ये भी मेरे पास White Colour में है, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये White Colour में डेटा केबल, इसकी भी लेंथ और क्वालिटी आपको दोनों वैसी मिल जाती है 6i की तरह। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की डेटा केबल है ये भी और इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये White Colour में बिल्कुल उसी लुक में चार्जर जैसा आपको 6i के साथ दिया गया है। अब दोस्तों इसकी भी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी हैवी चार्जर है ये। इसके अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है, लेकिन दोस्तों फ़र्क ये है इसके साथ आपको 30 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है। Realme 6i के साथ 20 वाट का है, इसके साथ 30 वाट का, तो ये चीज़ इसमें ज़्यादा अच्छी है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Realme 7 के साथ पंद्रह हज़ार में। देखा जाए तो एक चार्जर का फ़र्क है, बाकी ये मोबाइल दो हज़ार महंगा भी है, तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। Realme 6i की कीमत भी दो हज़ार कम है, तो उसके अंदर आपको चार्जर थोड़ा सा स्लो मिल जाता है इस मोबाइल से। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको White Colour कुछ इस तरीके से मिलता है। 6i के अंदर आपको White Colour के साथ साथ सिल्वर कलर का इफेक्ट दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ Realme 7 में आपको White Colour के साथ साथ ब्लू कलर का इफेक्ट मिल जाता है, जो बहुत अच्छा लगता है। तो लुक वाइज तो डिज़ाइन दोनों के ही बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बाकी ज़्यादा बेटर मुझे कलर लगा Realme 7 का।
बाकी दोस्तों Realme 7 में आपको डिज़ाइन जो दिया गया है वो मिलता है मैट फिनिश के साथ। वैसे तो दोनों में प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन है, ग्लास डिज़ाइन दोनों में नहीं मिलता, लेकिन डिज़ाइन की क्वालिटी मुझे Realme 7 की और बेटर लगी। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो सिक्स आई में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Realme 7 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा भी सोलह मेगापिक्सल का है। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस आपको Realme 7 में भी बहुत अच्छी मिल जाती है। कैमरे के अंदर वैसे तो दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं, फिर भी आपको और ज़्यादा अच्छा मिल जाता है Realme 7 कैमरे को लेकर। अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो Realme 7 में आपको बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्वालिटी थोड़ी सी और बेटर होने की वजह से मुझे Realme 7 डिज़ाइन में ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ एक जैसा दिया गया है, साढ़े छः इंच का, सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की डिस्प्ले मिलती है इन दोनों मोबाइल्स में। और दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको I P S full H D plus display दी गई है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी भी एक जैसी मिल जाती है। Realme 7 के अंदर फ़र्क नहीं है, हालांकि इसकी कीमत आपको दो हज़ार और ज़्यादा दी गई है। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस भी दोनों मोबाइल्स में आपको अंदर से एक जैसा ही मिलता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। चलाने में अंदर से ये दोनों ही मोबाइल्स बिल्कुल एक जैसे ही लगते हैं, बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है। दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक खूबी और ज़्यादा ये मिल जाती है, इन दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले में आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो जब आप ऐसे ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं इन दोनों मोबाइल्स में तो आपको बहुत स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। तो ये खूबी आपको दोनों में ही दी गई है, सिक्स आई में भी सेवन में भी। अब दोस्तों दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन जो है डिस्प्ले का वो भी आपको एक जैसा ही मिलता है, पंच होल कैमरे वाला। डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा दिया गया है लेफ्ट साइड पर, तो इस चीज़ में भी दोनों एक जैसे हैं। एजिस बेजल्स अगर आप देखेंगे तो वो भी लगभग बराबर ही दिए गए हैं। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आप क्वालिटी देखेंगे डिस्प्ले की तो उसके अंदर मुझे बिल्कुल भी फ़र्क नहीं लगा। थोड़ी सी हल्की सी माइनर फ़र्क आप कह सकते हैं, Realme 7 थोड़ा सा बेटर है। बाकी दोस्तों इतना ज़्यादा खास फ़र्क नहीं है इन दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले के अंदर। तो डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर भी, डिज़ाइन में भी, साइज़ में भी, हर चीज़ में दोनों ही मोबाइल्स आपको एक जैसे ही मिल जाते हैं लगभग। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इन दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये खूबी दोनों में है। सिम की ट्रे के ठीक नीचे आपको मिल जाते हैं वॉल्यूम के बटन्स लेफ्ट साइड पर ही दोनों मोबाइल्स में। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो बिल्कुल सेम जगह पर charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। दोनों में टाइप सी पोर्ट है। राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर के बटन्स और दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर इन दोनों मोबाइल्स में आपको पावर के बटन के अंदर ही दिया गया है राइट साइड पर। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। बैक पैनल पर आपको नहीं मिलता। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में बिल्कुल प्लेन डिज़ाइन है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। अब दोस्तों Realme 6i के अंदर आपको तेरह हज़ार में मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज, और Realme 7 के अंदर आपको पंद्रह हज़ार में मिलती है छः जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज।
तो स्टोरेज आपको दोनों में एक जैसी दी गई है, लेकिन दो जी बी रैम ज़्यादा मिल जाती है Realme 7 के अंदर। और दोस्तों चौंसठ जी बी में से Realme 6i के अंदर आपको फ्री मेमोरी मिलती है पचास जी बी के आसपास, Realme 7 के अंदर आपको फ्री मेमोरी दी गई है इक्यावन जी बी के आसपास। तो तकरीबन एक जी बी आपको और ज़्यादा मिल जाती है Realme 7 के अंदर। बाकी दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉइड 10। ये खूबी आपको दोनों में मिल जाती है, इस चीज़ में दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो सिक्स आई के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार तीन सौ एम एच की। इसके अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये मोबाइल नॉर्मल है। वहीं दूसरी तरफ Realme 7 के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इसके अंदर भी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बैटरी के अंदर आपको ज़्यादा बेटर मिलता है Realme 7 6i से। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो सिक्स आई के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी नाइन्टी टी प्रोसेसर और Realme 7 के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर। अब देखिए अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको बहुत अच्छी ही परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। प्रोसेसर के अंदर दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और भी ज़्यादा अच्छा आपको मिल जाता है Realme 7। बाकी दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो आप Realme 7 खरीदिएगा। कैमरा इसके अंदर आपको और ज़्यादा अच्छा दिया गया है Realme 6i से। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर तो वो भी आपको Realme 7 में ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, आप Realme 7 खरीदिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन तो लुक वाइज तो डिज़ाइन दोनों का ही अच्छा है, लेकिन क्वालिटी आपको थोड़ी सी और बेटर दी गई है Realme 7 के अंदर। अच्छे डिज़ाइन के लिए भी आप Realme 7 खरीदिएगा। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी तो वो आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है Realme 7 में, आप Realme 7 खरीदिएगा। इसी के साथ इसके साथ आपको फास्ट चार्जर भी ज़्यादा अच्छा दिया गया है। और दोस्तों इसके अंदर आपको दो जी बी रैम भी ज़्यादा मिल जाती है सिक्स आई से। आखिर में दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, तो देखिए डिस्प्ले के अंदर दोनों अच्छे हैं, इसके अंदर मुझे इतना ज़्यादा खास फर्क नहीं लगा, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं अच्छी डिस्प्ले के लिए। अब दोस्तों देखा जाए जो खूबियाँ Realme 6i के अंदर हैं वो Realme 7 के अंदर भी हैं, लेकिन इसके अंदर आपको पांच खूबियाँ और ज़्यादा मिल जाती है Realme 6i से। एक तो डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा बेटर है, दूसरा कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, तीसरा इसके अंदर आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बैटरी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, चौथा इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर ज़्यादा अच्छा दिया गया है और पांचवा दोस्तों इसके अंदर आपको दो जी बी रैम ज़्यादा दी गई है। और दोस्तों वैसे देखा जाए तो इसके अंदर आपको प्रोसेसर भी थोड़ा बेटर ही मिलता है। अब दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा, अगर आप तेरह हज़ार में Realme 6i लेने की सोच रहे हैं और अगर आपके लिए बजट मैटर नहीं करता तो पंद्रह हज़ार में Realme 7 खरीदिएगा। ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा इन दोनों मोबाइल्स में। बाकी सिक्स आई भी एक बहुत अच्छा मोबाइल है, अगर आपका बजट तेरह हज़ार तक का ही है तो आप सिक्स आई भी ले सकते हैं इन दोनों मोबाइल्स में। ये मोबाइल भी बहुत अच्छा है, ज़्यादा बेटर है Realme 7। पर्सनली मुझे इन दोनों मोबाइल्स में Realme 7 ज़्यादा अच्छा लगा, इसका कलर मुझे ज़्यादा पसंद आया। फिर भी दोस्तों आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, Bye bye.